तो आखिरकार मतुरा की महा पंचायत में पंडित प्रदीप मिश्रा को लेकर फैसला सुना ही दिया गया बताएं कि महा पंचयायत सीहोर के गतावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा के उस बयान को लेकर रखी गई थी जिसमें उन्होंने राधार आनी का निवास बरसाना नहीं बलकि रावल बताया था हालक उनका ये बयान काफी पुराना था जिसका वीडियो बाद में वाइरल हुआ और इस पर बवाल मच गया इसके बाद बरसाना, मतुरा और अयोध्या तक उनके इस बयान पर नाराजगी देखने को मिली और साधू संतों ने उनके इस बयान को गलत भी बता है अब इस मामले को लेकर महा पंचायत में ये तै हो चुका है कि पंडित प्रदीप मिश्रा को बरसाने आकर माफी मांगनी होगी और तब तक उन्हें किसी मंदिर में प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा राधा रानी पर की गई अपनी टिपनी के चलते विवादों में आये थी कठावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा जिसके बाद उन्हें सफाई भी दी थी कि उनके बयान को तोर मरोड कर पेश किया गया लेकिन अब बरसाने में संतों ने महापंचायद बुलाई और उसमें ये पैसला लिया गया कि ब्रज के किसी मंदिर में प्रदीप मिश्रा को प्रवेश नहीं दिये जाएगा अगर उन्हें माफी भी मांगनी होगी तो उसके लिए भी संतों महंतों के अनुमति के बिना वो ब्रज में प्रवेश नहीं कर पाएंगे तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं राधा रानी के जन्मस्थान को लेकर श्रीकिष्ण की पत्नियों में उनका नाम ना होने को लेकर विवादित बयान पंडित प्रदीत मिश्रा ने दिया था अपनी सफाई में कहा था कि उनके बयान को तोड मरोड कर पेश किया गया और जिसके बाद प्रेमा नंजी महराज के साथ भी उनका विवाद हुआ लेकिन बाद में मंत्री कलाश विजे वरगे के सुलह करवाने पर दोनों के बीच सुलह भी हो गई थी लेकिन बरसाना कसं स प्रदीप मिश्रा के प्रवेश पर तब तक रहे थे जानकारी दे रहे थे कि किसना से यहां पर संतों की महा पंचायत बुलाई गए थी उसमें क्या फैसला लिया गया कि ब्रज में पंडित प्रदीप मिश्रा के प्रवेश पर तब तक रोक रहेगी जब तक वो माफी नहीं मांगते हैं वहां आकर और माफी मांगने के लिए अगर वो आएंगे तो उन्हें पहले प्रवेश करने से पहले वहां के संसमाज की अनुमती लेनी होगी ब्रज के किसी भी मंदिर में जाने पर पंडित प्रदीप मिश्रा के रोक लगा दी गई है और इसके लिए यहां संसमाज की ओर से महा पंचायत बुलाई गई थी ना सिर्फ संसमाज के बल्कि आसपास के गाओं के जो मुख्य लोग हैं वो भी इस पंचायत में शामिल हुए थे और उसके बाद यह फैसला वहाँ लिया गया है कि ब्रच के किसी मंदिर में पंडित प्रदीप मिश्रा को प्रवेश नहीं मिलेगा बड़ी खबर आपको बता रहे हैं प्रेमा नंजी महराज ने सोशल मीडिया से पंडित प्रदीप मिश्रा के खिलाफ किये गए अपने पोस्ट हटा लिये थे जब उनकी फोन पर बातचीत करवाए थी मंत्री के लाश विजे वर्गे ने पंडित प्रदीप मिश्रा से यहां आकर राधारानी से माफी नहीं मांगी और जब तक नहीं मांगेंगे तब तक उन्हें माफ नहीं किया जाएगा और साथी अब उनके ब्रज में एंट्री को लेकर भी रोक लगाने का फैसला महापंचायत के सुनाया है संत महंत की अनुमती के बिना पंडित प्रदीप मिश्रा को ब्रज की मंदिरों में प्रवेश नहीं मिलेगा उन्हें माफी मांगने के लिए अगर यहां आना होगा तो भी पहले अनुमती लेनी होगी उसके बाद ही वो यहां पर आपाएंगे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इतना ही नहीं जानकारी यह भी मिल रही है कि बरसाने के लोगों के द्वारा पंडित प्रदीप मिश्रा पर फैसला किया जा सकता है हाला कि खाबरे यह भी आ रही है कि पंडित प्रदीप मिश्रा बरसाने पहुँच सकते हैं माफी मांगने के लिए यानि कि मामले का पटाक्षिप उनके द्वारा हो जाए इसकी कोशिश है प्रदीप मिश्रा के किस बयान पर विवाज छड़ा ये जान लिजिए पंडित प्रदीप मिश्रा ने अपने प्रवचन में कहा था कि राधा के पती का नम अनैगोश उनकी सास का नम जटिला और ननन का नम कुटिला था राधा जी का विवा छाता गाओं में हुआ था राधा जी बरसाना की नहीं बलकि रावल की रहने वाली थी बरसाना में राधा जी के पिता की कचेहरी हुआ करती थी जहांपर साल भर में एक बार वो आया करती थी जैसे ही पंडित प्रदीत मिश्रा की ये क्लिपिंग वायरल हुई थी विवाद छड़ गया तरह तरह की प्रतिक्रियाँ सामने आने लगी बरसाने के लोगों का घुसा फूट पड़ा इसके बाद विख्यात संद प्रेमानंजी महराज ने इस बयान पर नाराजगी जताई और बीती दस जून को प्रदीत मिश्रा को जवाब भी दे डाला उन्होंने काए कि लाटली जी के बारे में तुम्हें पता ही क्या है तुम जानते ही क्या हो अगर तुम किसी संद के चरण रज का पान करके बात करते तो तुम्हारे मुख से कभी ऐसी वानी नहीं निकलती वो बहुत हुस्से में थे उन्होंने काए कि जैसा वेत कहते हैं राधा और श्री कृष्न अलग नहीं है तुझे तो शर्मानी चाहिए जिसके यश का गान करके जीता है जिसका यश खाता है जिसका यश गा कर तुझे नमस्कार और प्रणाम मिलता है उसकी मर्यादा को तूर नहीं जानता प्रेमानन्द महराज कह रहे हैं उन्होंने ये भी कहा कि चार्श लोग क्या पढ़ लिए भागवत प्रवक्ता बन गए तुम नरक में जाओगे व्रिंदावन की भूमी से गरच कर ये बात मैं कह रहा हूँ हलक पंडित प्रदीप मिश्टा के द्वारा ये कहा गया कि उनकी ये क्लिपिंग सालों पुरानी है और उन्होंने जो बात कही थी उसका जिक्र धार्मिक पुस्तकों में भी मिलता है उन्होंने ये भी कहा कि इसे कांट छाट कर पेश किया गया उनका कहना था कि कांट छाट कर जान भूज कर इसे पहलाया गया कुछ लोग उनका विरोध करने का शड्यंद्र करने में लगे लेकिन इसके साथ ही उन्होंने इसे एक नया एंगल भी दे डाला और कहा कि कुछ लोग शिवा महापुरान का विरोध करना चाहते हैं महाप महापुरान के चरणों में आ कर दंडवत कर लूँ आप बोलो जितने दिन तक राधारान के चरणों में मैं पढ़ा रहूँ वो मिरी मा है उन से मेरा कोई बैद नहीं है उन्होंने प्रेमानन्द महराज को भी बड़ा संत्त बताते हुए कहा था कि मैं उनके उनके बयान को लेकर साधू संथ आपती जता रहे थे नाराज नजर आ रहे थी बाकाइदा उनके इस बयान को लेकर ठाने में शिकायत दी गई जिस पर कुलिस जाच भी कर रही है अपने तरीके से प्रदीत मिश्रा के खिलाफ प्रदर्शन करते हुए उनका पुतला तक बीते दिनों तेहन किया गया था आपको बता दें कि पंडित प्रदीत मिश्रा ने अपने सफर की शुरुआ सीहोर के एक शिव मंदिर में कथा सुना कर की थी पहले वो शिव मंदिर में साफसफाई का कान किया करते थे पंडित प्रदीत मिश्रा लगभग हर कथा में ये कहते हैं कि एक लोटा जल सारी समस्याओं का हल और उनकी यही बात जो है लोगों के मन में बैट गई प्रसिद्धी बरती गई लाखों लोगों ने उन्हें सुनना शुरू कर दिया हलाकि ऐसा नहीं है कि पंडित प्रदीत मिश्रा केवल अपने इसी बयान से विवाद में चाये हूँ इससे पहले भी वो व्यास पीट से कई सारी ऐसी बाते कह चुके हैं जिन पर विवाद भी हो चुका है कई बार चर्चाएं हो चुकी हैं मसलन उन्होंने एक बार कहा हिंदूओं को चार बच्चे पैदा करने चाहिए दो बच्चे अपने पास एक सनातन धर्म के लिए एक देश की रक्षा के लिए इसके लावा मंदिरों में जो ड्रस कोड बीच में लागू हुआ इसको लेकर उन्होंने कहा कि ये लोग सनातन क विरोधी हैं जो ड्रेस कोड लागू कर रहे हैं उन्होंने कथी तोर पर गोसवामी तुलसी दास के लिए गवार शब्द का इस्तमाल किया इसका वीडियो तो हल ही में वाइरल हुआ जिसमें उन्होंने ये कहा था कि हम कुछ नहीं आता हम तुलसी दास जी की तरह गवार ह कहा था कि एक बेटा संग में या बजरंग दल में जाना ही चाहिए इतना ही नहीं उन्होंने इंदोर की बिगडी फिजा को लेकर भी टिपणी की थी और इसे बाहरी लड़कियां बिगाट रही हैं ये भी उन्होंने कहड़ा था नर्वदा पुरम में तो समिधान बदलकर हिंदोराष्ट्र बनाने की बात भी वो कहते नजर आए थे खैर इससे इतर पंडित प्रदीप मिश्रा के राधार आनी वाले बयान पर नाराज़की खुलकर सामने आई और कुल मिलाकर मतुरा की महा पंचायत में ये तय हुआ कि पंडित प्रदीप मिश्रा को बरसाने आक माफी मांगने होगे और तब तक उन्हें किसी मंदिर में प्रवेश नहीं दिया चाएगा